नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल दोस्तों। आज आपको बताएँगे कि हमारा जो ये लेजर लेवलर के ऊपर हमने गियर के ऊपर एक जो मोटर इंस्टॉल किया है, ये कैसे किया था और किस तरीके से इसके कनेक्शन किए थे और कैसे ये वर्क करता है। तो हमने जो ये इसका गियर था, इसके पीछे वाला जो ये बुश है, इसके ऊपर एक सिंपल गरारी जो हमारी बिजाई मशीन के लगती हुई बाइक चेन वाली, वो वेल्डिंग कर दी थी। और ये हमने ली थी अल्टो कार की वाइपर मोटर, स्क्रैप में ली थी हमने ये। और इसके आगे हमने ये नया बोर करके एक बाइक की पहले इस गरारी का बोर बंद किया और इसके बाद में नया बोर करके इसके ऊपर ये फिक्स कर दी और ये इसके ऊपर चेन चढ़ा दी हमने। तो ये दोस्तों हमने ट्रायल के लिए ही किया था, इसका फाउंडेशन भी ये सही वर्क करेगा नहीं करेगा। तो जब ये पूरा वर्क कर कर गया तो हमने इसको इसको इसी तरह से छोड़ दिया। हालाँकि अगर ये पता होता बढ़िया वर्क करेगा तो हम इसको और अच्छी तरह से बना सकते थे और हम इन फ्यूचर इसको बढ़िया तरीके से बनाएँगे। ये देखने में भी भद्दा नहीं लगेगा। मोटर की पावर बहुत बढ़िया होती है, ये अच्छी तरह से वर्क करती है। इसके हमने कनेक्शन कैसे किए हैं ये बताएँगे हम आपको। तो डीसी जो ये वाइपर मोटर है, इसका नेगेटिव है जो इस बॉडी के साथ में लगा होता है, वो उन्हें इसे अलग कर लिया था। और एक जो ये चार पॉइंट है जिनमें से एक मोटर चलती है, किधर भी चलती है, एक यहाँ से उठा लिया और ये और दो वायर लेके ट्रैक्टर के ऊपर ले आए। यहाँ हमने दो वायर इसके साथ में अटैच किए हैं। ये कपलर है, जब लेवलर को अलग करते हैं तो ये यहाँ से निकाल के इसको अलग कर देते हैं हम। और इसको अप डाउन कर ले करने के लिए हमने ये लगाया है बटन। ये अप करने से एक तरफ चलती है और डाउन करने से दूसरी तरफ चलती है। इसको हमने कनेक्शन दिए हैं, वो एक दिया इसको हमने बैटरी से पॉजिटिव, ग्राउंड हमने इस बटन के पीछे से ही इसको दे दिया।
और ये छः पोल वाला सिलेक्टर बटन हमने इस पर लगा दिया। तो जब इसको लगाया हमने तो दिक्कत आई कि जब ये नीचे हो जाता तो जब ये नीचे हो जाता था तो या फिर ऊपर हो जाता तो जो लेवलर है उसका लेवल सेट किया हुआ वो बिगड़ जाता था। तो उसके बाद में हमने इसके साथ में एक हॉर्न का पुश बटन लगाया। तो जब नीचे करके इसको प्रेस करेंगे तभी मोटर चलेगी, ऊपर करके प्रेस करेंगे तभी मोटर चलेगी। ये देखो, यहाँ पे मोटर चल रही है, यहाँ पे ये न्यूट्रल है, यहाँ पे फॉरवर्ड चल रही है, यहाँ पे ये रिवर्स चल रही है। और इस बटन का जो कनेक्शन का डायग्राम है पीछे कैसे बनाया है, फॉरवर्ड रिवर्स करने के लिए कैसे कनेक्शन करेंगे, उसका हमने एक प्रॉपर वीडियो बना रखा है इस बटन के साथ में डीसी मोटर को फॉरवर्ड रिवर्स करने के लिए। आप सिंपल इसी बटन से मोटर को फॉरवर्ड चला सकते हैं, इसी से ही आप रिवर्स चला सकते हैं। ये देखो नीचे आ रहा है और ये अब ऊपर जाएगा। कितना भी घुमा सकते हैं, कोई पीछे देखने की ज़रूरत नहीं, कोई मैकेनिकल हाथ से करने की ज़रूरत नहीं। सिंपली बटन को प्रेस करना होता है हमारे को। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो आपने सेलेक्टर बटन देखा था वो है ये इसके साथ का छः पोल का। ये ऑनलाइन हमारे को मिल जाते हैं पचास रुपये के लगभग ये बटन है। और ये डीसी मोटर को अप एंड डाउन घुमाने के लिए काम आते हैं हमारे। तो कैसा लगा हमारा ये नया सिस्टम? हम इसको लगभग दो साल से यूज़ कर रहे हैं, अभी तक इसकी कोई मेंटेनेंस नहीं है। वीडियो आपको अच्छा लगा हुआ तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके हमारे को बताएं, और नए आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों।